चलिए अब बात लगातार बढ़ते दिल्ली में प्रदूषण की। दिल्ली में प्रदूषण लगातार बढ़ रहा है। लोगों को प्रदूषण के चलते काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। प्रदूषण की वजह से लोगों को आंखों में जलन और सांस लेने में तकलीफ हो रही है। शुक्रवार को दिल्ली में प्रदूषण का स्तर सामान्य से पांच से छह गुना बढ़ा हुआ रिकॉर्ड किया गया। जायजा लिया इस बात का हमारे संवाददाता पूजा राठौर शर्मा ने।
एनसीआर में हवा की क्वालिटी लगातार ख़राब हो रही है और लगातार जो पीएम टेन है, पीएम टू पॉइंट फाइव का लेवल वो सामान्य से पाँच से छः गुना बढ़ चुका है। अगर आज हम शुक्रवार की बात करते हैं तो आज भी हालात ख़राब ही दिख रहे हैं। एयर की जो क्वालिटी है वो ख़राब ही दिख रही है। डीपीसीसी की वेबसाइट पर नज़र डालते हैं तो यहाँ पर अगर आप देखें आनंद विहार, जहाँ पर पीएम टेन और पीएम टू पॉइंट फाइव आम तौर पर ज़्यादा ही दिखता है दूसरे एरियाज़ के मुकाबले, तो आज यहाँ पर पीएम टेन भी जो है करीब छः गुना बढ़ा हुआ है, पाँच सौ तिरतालीस जो है इस वक्त देखने को मिल रहा है। पीएम टू पॉइंट फाइव भी बढ़ा हुआ है और ये भी करीब पाँच गुना की बढ़ोतरी के साथ दो सौ नब्बे पर है। तो आनंद विहार में जो हालात हैं वो आप देख सकते हैं। उत्तरी दिल्ली की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर भी जो है एयर क्वालिटी काफ़ी ख़राब है। पीएम टेन का लेवल पाँच सौ तीस बना हुआ है, पीएम टू पॉइंट फाइव का लेवल तीन सौ उनचास बना हुआ है, करीब छः गुना की बढ़ोतरी के साथ। और अगर हम उत्तरी पूर्वी दिल्ली की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ अगर विवेक विहार की बात करें, क्योंकि पिछले दिनों हमने देखा था कि जो पोल्यूशन है वह उसका लेवल इन एरियाज़ में ज़्यादा दिख रहा था, लेकिन यहाँ पे स्थिति दूसरे जो इलाकों से बेहतर दिख रही है। पीएम टेन तीन सौ सत्तर बना हुआ है, करीब चार गुना की बढ़ोतरी के साथ, और पीएम टू पॉइंट फाइव का लेवल दो सौ चौबीस बना हुआ है, करीब तीन से चार गुना की बढ़ोतरी के साथ। तो ये हालात विवेक विहार के हैं। पटपड़गंज की अगर हम बात करते हैं तो पटपड़गंज में भी पीएम टेन और पीएम टू पॉइंट फाइव अगर हम देखें तो जो स्तर है उनका भी पिछले दिनों काफ़ी अच्छा, ये कह सकते हैं कि काफ़ी ख़राब रहा है। पीएम टेन तीन सौ बयासी इस वक्त है और पीएम टू पॉइंट फाइव दो सौ चौरानवे है, यानी दूसरे इलाकों की तुलना में यहाँ फ़िलहाल जो स्थिति है वो फिर भी कंट्रोल दिख रही है। सोनिया विहार की अगर हम बात करते हैं तो सोनिया विहार में चार सौ चौरासी बना हुआ है पीएम टेन का लेवल और पीएम टू पॉइंट फाइव का लेवल तीन सौ उनतीस बना हुआ है, यानी अभी भी पाँच से छः गुना की बढ़ोतरी जो है वो दिल्ली एनसीआर में देखने को मिल रही है। तो लगातार ये बढ़ोतरी हो रही है। अगर हम पिछले दिनों की अगर हम तुलना अगर शुक्रवार आज से करते हैं तो ये जो बढ़ोतरी है लगातार बढ़ती जा रही है, जिसका असर आपकी और हमारी ही सेहत पे होना है, क्योंकि इस हवा में जो जहर है उसकी मात्रा लगातार बढ़ रही है। कैमरामैन ललित के साथ पूजा राठौर शर्मा, Total Tv नोएडा।